देखिए, आज की सिचुएशन में फैट का बढ़ना या High Cholesterol होना बहुत आम बात हो गई है, लेकिन अगर आपका कोलेस्ट्रॉल हाई हो जाता है तो इसे कम करने के लिए कुछ उपाय इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा, जो कि नेचुरल है, घर पर रहकर कर सकते हैं आप और आसानी से आपके कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं। कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है तो आपकी कई सारी प्रॉब्लम्स का रिस्क जो होता है बढ़ जाता है, स्पेशली हार्ट प्रॉब्लम्स का रिस्क बढ़ जाता है। अगर कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बढ़ती है तो ये आर्टरीज को ब्लॉक करती है और आपकी लिपिड प्रोफाइल टेस्ट जो होता है वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है, आपको बहुत ज़्यादा डरा देता है। तो अगर आपका High Cholesterol आया है तो आप इसे कैसे कम कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में डिटेल में समझेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार हैं तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपने अभी तक हमें फेसबुक पर फॉलो नहीं किया है तो फेसबुक पर फॉलो करें, Instagram पर फॉलो करें और हमारे न्यू चैनल जिसकी लिंक हमने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, हमने एक साइट क्रिएट किया है, हमने डिज़ाइन किया है जिसमें आप काफ़ी सारे हेल्थ बेसिस पर जितने भी मेडिसिन होती हैं या जितनी भी डिसीजेज होती हैं उस साइट पर आप रीड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। आसानी से आपको वहाँ पर कंटेंट मिल जाते हैं और बहुत इजी तरीके से आप वहाँ पर डीपली स्टडी कर सकते हैं। वीडियो की लिंक और साइट की लिंक हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। सबसे पहले समझते हैं कि कोलेस्ट्रॉल हाई होने के कारण क्या होते हैं। देखिए, कोलेस्ट्रॉल हाई होने के बहुत कॉमन रीज़न होते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा फैटी चीज़ें खाना, दूसरी चीज़ एक्सरसाइज का कम होना। तो ये मोस्ट कॉमन रीज़न होते हैं जो आपके कोलेस्ट्रॉल को बढ़ा सकते हैं। तो आपको कोलेस्ट्रॉल कम कैसे करना है? देखिए, आपको कोलेस्ट्रॉल करने के लिए चार पांच चीज़ें ध्यान रखनी होगी। सबसे पहला, आपको गार्लिक का सेवन करना है। गार्लिक यानी लहसुन का सेवन करना है। लहसुन के सेवन से आप ईजी तरीके से अपने कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं। बहुत अच्छा ट्रीटमेंट होता है। लहसुन कैसे खाएं? आप नॉर्मली दिन में एक या दो उसकी जो पीसेस होते हैं लहसुन के, गार्लिक के, आप उसे सेवन कर सकते हैं। साथ ही साथ इसके साथ में आपको ऐसी चीज़ें बंद करनी होंगी जिनमें बहुत ज़्यादा फैट होता है, बहुत ज़्यादा हाई ऑयली फूड है या हैवी फ्राइड चीज़ें हैं, ऐसी चीज़ों को आपको बंद करना होगा। साथ ही साथ आपको सैचुरेटेड फैट को कम करना होगा, जो कि रेड मीट या डेयरी प्रोडक्ट्स में देखने को ज़्यादातर मिलता है। इसके साथ में आपको ऐसी चीज़ें खानी होंगी जो बहुत ज़्यादा ओमेगा थ्री का सोर्स होती हैं, यानी कि कई ऐसी चीज़ें होती हैं जिनमें ओमेगा थ्री बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है, तो आपको इन सारी चीज़ों का सेवन करना चाहिए। साथ ही साथ आपको मोर प्लांट सोर्सेज जो प्रोटीन्स होते हैं उनका सेवन करना चाहिए। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना चाहिए फ्रेश ग्रीन वेजिटेबल्स का सेवन करना चाहिए। Then आपको ऑयली फूड या फिर हैवी जो फ्राइड चीज़ें होती हैं उनकी बजाय आपको ग्रीन वेजिटेबल्स का सेवन करना चाहिए। कम से कम ऑयल खाने की कोशिश करें, चाहे वो किसी भी फॉर्म में आप ऑयल ले रहे हो, चाहे वो रिफाइंड्स हो या फिर किसी भी तरीके का ऑयल है, आप उसे कम लेने की कोशिश कीजिएगा। साथ ही साथ आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रखना है, आपकी रूटीन एक्सरसाइज याद रखनी है। रूटीन एक्सरसाइज याद रखना है और डेली उसे करना है। रूटीन एक्सरसाइज में आप किसी योगा मास्टर्स या आप जिम जा सकते हैं, या आप कई सारी ऐसी ऑनलाइन क्लासेस होती हैं वहाँ से आप योगा सीख सकते हैं और डेली रूटीन में आप योगा कर सकते हैं, जिसके इनक्रेडिबल रिजल्ट्स आपको मिलेंगे। तो ध्यान रखना है, ये पांच चीज़ें स्पेशली आपको ध्यान रखना है। आपको रूटीन एक्सरसाइज करनी है, आपको ग्रीन वेजिटेबल्स लेनी है, साथ ही साथ आपको गार्लिक का सेवन करना है, साथ ही साथ आपको सैचुरेटेड फैट कम कर देना है जो कि रेड मीट या डेयरी प्रोडक्ट्स में आपको देखने को मिल जाता है। अगर आप ये सारी चीज़ों को मेंटेन करते हैं, फॉलो करते हैं, तो 110% आपकी जो कोलेस्ट्रॉल हाई होने की समस्या है वो धीरे-धीरे कम हो जाएगी और आसानी से आप कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं विदाउट किसी मेडिसिन। देखिए, इस वीडियो में मैंने आपको कोई भी मेडिसिन नहीं बताई है, किसी भी प्रकार का कोई मेडिसिन से रिलेटेड आपको आ, किसी प्रकार की मेडिसिनल पावर आपको नहीं बताई है। तो आज के इस वीडियो में आ, बहुत ही सिंपल जानकारी है, लेकिन ये लाइफ के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अन्य लोगों तक पहुंचाएं, जिससे कि उन सभी का भी वीडियो देखने के बाद फ़ायदा हो सके। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, bye bye.
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।